अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my channel RMS code vibes. Guys, जैसा कि आप जानते हैं, मैंने अपनी पिछली कुछ वीडियोस में C++ के बेसिक्स के बारे में कुछ बताया है, तो उन्हीं वीडियोस को आगे मज़ीद लेके चलते हैं। मैंने अपने पहले लेक्चर में बनाया था, बताया था कि C++ होती क्या चीज़ है, उसके बेसिक्स बताए थे, फेलियर्स बताए थे स्टूडेंट्स के। उसके बाद मैंने आपको इंस्टॉल करने का तरीका बताया था। तो मज़ीद मैं अपने दूसरे लेक्चर को आगे लेके चलता हूँ, जिसमें मैंने आपको सिंपल हेलो वर्ल्ड का प्रोग्राम लिखने को का तरीका बताया था। तो उसमें मैंने एक टेबल बनाया था जिसमें आपको सिंटैक्स के हवाले से काफ़ी नो how हो गई थी कि भाई इसका सिंटैक्स लिखते कैसे हैं। तो उसी सिंटैक्स को लेके आज हम आगे चलते हैं। मज़ीद उसके अंदर हम कुछ ऐड करते हैं। देखिए, ये चीज़ हमने बनाई थी, एक टेबल बनाया था हमने, तो इसको मैं रन करके दिखाता हूँ। देखिए, इसकी आउटपुट में हमारे पास टू का टेबल शो हो रहा है। ऑब्वियसली क्योंकि हमने अपनी इनपुट में सब कुछ ही ऐसा मेंशन किया है कि वो टू का टेबल बनता है। मज़ीद आपको मैं सिखा बता देता हूँ कि मैंने इसमें किया क्या क्या है। देखिए, मैंने एक टू नंबर ऐड किया, उसके बाद स्ट्रिंग के अंदर मैंने स्टेरिक प्रिंट करवाया, देन वन प्रिंट करवाया, उसके बाद स्टेरिक के अंदर स्ट्रिंग के अंदर इक्वल साइन और देन ऑपरेशन ये जो हो रहा है वो परफॉर्म करवा दिया, और इस सिंपल का रिजल्ट हमारे पास आपका आउटपुट में आ गया। देखिए गाइज, अब यहाँ पे एक छोटा सा इशू आ रहा है। इशू ये है कि ये सिर्फ हमारे पास टू का टेबल शो करा रहा है। क्या इसमें ऐसा कुछ नहीं हो सकता कि हम जो नंबर एंटर करें वही टेबल शो हो? ऑब्वियसली इसका सोल्यूशन है, और इसका सोल्यूशन क्या है आज हम सिर्फ उसी सोल्यूशन के ऊपर डिस्कस करेंगे। देखिए गाइज, हमारे प्रोग्रामिंग के वर्ल्ड में एक चीज़ होती है जिसका नाम है वेरिएबल। वेरिएबल क्या होता है? वेरिएबल एक आप ऐसा कह लें कि मेमोरी लोकेशन होती है जिसके अंदर हम कोई भी अपनी वैल्यू स्टोर करवाते हैं। आपको मैं इसकी एग्जांपल दिखा के वाज़ेह करता हूँ। देखिए ज़रा, ये पेंट में मैंने एक थोड़े से समझाने के लिए एक बॉक्स बनाया, उसके अंदर स्मॉल बॉक्सेस हैं। ये हमारे पास मेमोरी है। ये मुक, ये मैंने जो मेमोरी जिसका नाम दिया है, ये बड़ा बॉक्स जो हमारे पास है, ये हमारे पास मेमोरी है। इसको आप रैम कह लें। रैम के अंदर हमारे पास मौजूद मेमोरी है। इस मेमोरी में से हम कोई एक बॉक्स सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसा कि मैंने यहाँ पे एक बॉक्स सेलेक्ट किया, इसको मैंने ब्लू कलर दे दिया, मेंशन कर दिया। ये बॉक्स हमारे पास वेरिएबल है। मीन हम इस पूरी मेमोरी में से कोई छोटा सा बॉक्स कोई सेलेक्ट करते हैं, और वो किस तरह सेलेक्ट करते हैं हमने नहीं सेलेक्ट करना होता, हमने सिर्फ वहाँ मेंशन करना होता है, उस वेरिएबल की डाटा टाइप देनी होती है और उसका नाम देना होता है। देखिए, मैं इसको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। ये मेरे पास मेरा वेरिएबल आ गया। वेरिएबल का मैंने नाम क्या रखा, वेरिएबल का नाम मैंने रख दिया टेबल। ये देखिए, आपको यहाँ नज़र भी आ रहा है, अब इस वेरिएबल का नाम, ये जो बॉक्स हमारे पास है, इस बॉक्स का नाम अब टेबल है, ठीक है। इसकी डाटा टाइप क्या है, इसके अंदर हम रख क्या सकते हैं, वो इंशाल्लाह अगले कुछ लेक्चर में मैं इसको डिस्कस करूंगा इसकी डाटा टाइप के बारे में। तो फ़िलहाल आप ये समझ लीजिए कि हमारे पास एक टेबल नाम का वेरिएबल आ गया है, इसके अंदर हम कुछ भी रख सकते हैं। आप इसको इस तरह से कह सकते हैं कि एक कॉलोनी है, कॉलोनी के अंदर काफ़ी सारे घर हैं, उन घरों में से हमने एक घर ले लिया है, उस घर के अंदर हम कुछ भी रख सकते हैं। वेरिएबल को एक घर के साथ आप मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरह अब मैं क्या करता हूँ, मैं अपने प्रोग्राम में जाता हूँ, प्रोग्राम में जाके इसी में मैं चेंजिंग करूँगा, आप देखिएगा। देखिए मैं एक वेरिएबल लेता हूँ, उसके डाटा टाइप मैंने इंट रखी है। इंट से मुराद हमारे पास इंटीजर्स है, मतलब हम इस बॉक्स के अंदर जो हमने मेमोरी से लिया है उसके अंदर हम इंटीजर्स रख सकते हैं। अब उसका नाम क्या रखना है, ये देखिए मैंने टेबल रख दिया और इसके बाद मैं सेमी कॉलन लगा दूंगा। ये मेरे पास एक टेबल नाम का वेरिएबल डिक्लेयर हो चुका है। अब इस वेरिएबल के अंदर हम कुछ भी रख सकते हैं, क्या कुछ रखना है वो उसके लिए हम क्या करते हैं, सी इन लिख के और ग्रेटर देन ग्रेटर देन के साइन डालेंगे, उसके बाद उस वेरिएबल का नाम लिख देंगे। देखिए अब हम इसके अंदर कुछ भी रख सकते हैं, बल इवन रखा गया है। यहाँ इस इंस्ट्रक्शन का काम क्या है, इस इंस्ट्रक्शन का काम जो ये है कि जो वेरिएबल लिया है वेरिएबल के अंदर हम वैल्यू देते हैं, यानी कि हम कंसोल स्क्रीन के ऊपर वेरिएबल को वैल्यू देंगे। मैं इससे पहले एक मैसेज प्रिंट करवाना चाहूँगा, एंटर टेबल नंबर। इस मैसेज का मतलब ये होगा कि भाई आपने जो टेबल प्रिंट करवाना है उसका नंबर एंटर कर दें, ठीक है। उसके सामने हमारे पास जो हम नंबर एंटर करेंगे वो हमारे पास चेंजिंग आ जाएगी, यानी कि टेबल हमारा उसी नंबर के मुताबिक बन जाएगा। चेक करते हैं हमारे पास हमारा इसका क्या फ़ायदा हुआ है हमें। देखिए मुझे मैसेज शो करवा रहा है एंटर टेबल नंबर। अब मैं नंबर एंटर करता हूँ, सपोज मैं फाइव एंटर कर रहा हूँ, फाइव मैंने इसको दे के मैं जब एंटर का बटन प्रेस करूँगा तो टेबल मेरे पास वही टू का आ रहा है। क्यों? टेबल के अंदर चेंजिंग क्यों नहीं हुई? टेबल के अंदर चेंजिंग इस वजह से नहीं हुई कि हमने हमारे प्रोग्राम में चेंजिंग ही नहीं की। हमने तो सिर्फ एक वेरिएबल डिक्लेयर करवाया, उस वेरिएबल डिक्लेयर करवाने के बाद उस वेरिएबल को, उस वेरिएबल से काम तो हमने लिया नहीं। देखिए आप लॉजिकल सोचें कि हमें चेंजिंग कहाँ पे चाहिए, हमें चेंजिंग कहाँ चाहिए? हमें चेंजिंग इस टू वाली पोजीशन पे चाहिए, जहाँ पे भी ये टू की पोजीशन है वहाँ हमें चेंजिंग चाहिए। तो मतलब हमें इस पोजीशन पे, सॉरी इस पोजीशन पे और इस पोजीशन पे हमें चेंजिंग चाहिए है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं ये करता हूँ कि अपने इस टू को रिप्लेस कर देता हूँ टेबल के साथ। आसान तरीका इसका ये है, मैं इसको यहाँ से कंट्रोल सी के साथ कॉपी कर लेता हूँ और इसको सेलेक्ट करके रिप्लेस कर देता हूँ।
देखिए गाइज, हमारे पास ये तमाम रिप्लेसमेंट हो चुकी है, यानी कि दो की जगह हमने टेबल एंटर कर दिया है। अब ये काम किस तरह करेगा देखिए ज़रा, मैं आपको एक बार समझा देता हूँ। हम ये हमने एक वेरिएबल डिक्लेयर करवाया और उसके बाद मैंने एक मैसेज शो करवाया कि भाई एंटर द टेबल नंबर, मतलब जिस नंबर का हमने टेबल प्रिंट करवाना है वो नंबर हम एंटर कर दें, वो वैल्यू हम देंगे इस वेरिएबल के अंदर। अब इस वेरिएबल के अंदर सपोज मैं फाइव एंटर करवा दूंगा तो इस वेरिएबल के अंदर फाइव है, यहाँ पे भी फाइव होगा, मतलब जिधर जिधर अब टेबल का टेबल मैं लिखूंगा वहाँ फाइव होगा। ऑब्वियसली जब यहाँ फाइव वन से मल्टीप्लाई करेगा तो फाइव वन ज़ार फाइव, तो इसी तरह फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, इसी तरह मुकम्मल जहाँ जहाँ टेबल हमारे पास है उस जगह हमारे पास फाइव आ जाएगा और हमारे पास एक फाइव का टेबल बन जाएगा। देखिए मैं इसको रन करके देखता हूँ, एंटर टेबल नंबर, मैं यहाँ अगर फाइव एंटर करता हूँ तो देखिए मेरे पास फाइव का टेबल आ गया। आपके सामने वही प्रोग्राम है, उसी प्रोग्राम की आउटपुट है। आपको मज़ीद मैं दिखाता हूँ। मैं अगर यहाँ एटीन लिख देता हूँ, उसके बाद मैं एंटर करता हूँ तो एटीन का टेबल बन के आ गया और एक्यूरेट टेबल है। सो गाइज होप सो आपको इस लेक्चर की समझ आ गई होगी कि हमने किस तरह वेरिएबल को यूज़ करते हुए अपना टेबल बनाया। एक्चुअली इस लेक्चर का मेन मकसद जो था वो हमारा वेरिएबल को समझाना था। होप सो आपको वेरिएबल ईजीली समझ आ गया होगा और उसी के साथ साथ हम टेबल भी बना चुके हैं। नेक्स्ट लेक्चर्स में हम टेबल को और ज़्यादा मॉडिफाई करेंगे कि कहाँ से ये स्टार्ट होता है, कहाँ पे एंड होता है, और with with the use of loop हम इसके अंदर हम इसको लूप के ज़रिए बनाएंगे, वो ज़्यादा वैलिड होगा। ऑब्वियसली वैलिड ये भी है, लेकिन इससे भी ज़्यादा वैलिड हमारे पास वो टेबल होगा। हम उसको किस तरह से बनाएंगे उसके लिए इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट लेक्चर्स में आपको बताऊंगा। जैसे ही हम अपने इस लेक्चर का हमने इस सीरीज़ का स्टार्ट किया, इंशाल्लाह हम वहाँ तक भी पहुँचेंगे और इसको एंड भी करेंगे। सो गाइज़, अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया और आपको वेरिएबल के बारे में समझ आ चुकी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा।